आज का हमारा टॉपिक है create task in Asana from Microsoft Excel. Asana एक टास्क मैनेजमेंट software है। अब हम चाहते हैं कि जब भी Microsoft Excel की रो में हम कोई टास्क डिटेल्स एंटर करें तो ऑटोमेटिकली एक टास्क क्रिएट हो जाए असाना में। तो इस पूरे प्रोसेस को आप भी ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से Microsoft Excel और असाना के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करके कि जैसे ही Microsoft Excel की रो में आप कोई नई टास्क की डिटेल्स एंटर करें तो ऑटोमेटिकली एक टास्क क्रिएट हो जाए असाना में। तो इस पर हमारा ट्रिगर होगा कोई नई रो ऐड होना Microsoft Excel में और हमारा एक्शन होगा ऑटोमेटिकली एक टास्क क्रिएट हो जाना असाना में। तो आप कैसे बना सकते हैं इस पूरे Automation को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं इन दोनों एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
तो चलिए बनाते हैं कैसा Automation Microsoft Excel और आसाना के बीच में कि जैसे Microsoft Excel की रो में आप कोई नई डिटेल्स एंटर करें तो ऑटोमेटिकली एक टास्क क्रिएट हो जाए असाना में। जी हाँ, इस पूरी प्रोसेस को हम ऑटोमेट करेंगे Pabbly Connect की मदद से असाना और Microsoft Excel के बीच में कनेक्शन बिल्ड करके। आप देख सकते हैं ये है मेरी Microsoft Excel की वर्कबुक और यहाँ पे मैंने इसको नाम दिया है असाना टास्क क्रिएशन का। मैंने यहाँ पे कुछ कॉलम्स बनाए हैं like task name, description, due date. मतलब इस वर्कबुक में मैं अपने टास्क की सारी डिटेल्स करता हूँ एंटर। अब मैं चाहता हूँ कि जब भी मैं इस वर्कबुक की रो में कोई नई डिटेल्स एंटर करूँ, टास्क की नई डिटेल्स एंटर करूँ, तो ऑटोमेटिकली एक टास्क क्रिएट हो जाए असाना में। तो चलते हैं न्यू टैब पे। आप देख सकते हैं ये है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly की मदद से हम असाना और Microsoft Excel के बीच में एक कनेक्शन करेंगे बिल्ड। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग software है जहां मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे फ्री टास्क ऐसे Automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच वन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, क्योंकि आज हमको एक कनेक्शन बिल्ड करना है दो एप्लीकेशंस के बीच में, इसलिए हम यूज करेंगे Pabbly Connect का। क्लिक करेंगे एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड और यहाँ पे हमको बनाना है एक नया वर्कफ्लो। तो आपको क्लिक करना है क्रिएट वर्कफ्लो पे। जैसे आप क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहाँ आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूँ create task in Asana from Microsoft Excel. आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। फिर क्लिक करना है आपको क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी ये दो इंपॉर्टेंट विंडोज, इनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा Automation आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स और कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होता है। इनके डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। तो आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? आज का हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जब भी Microsoft Excel की रो में मैं कोई नई डिटेल्स एंटर करूँ टास्क की, तो मैं चाहता हूँ कि सेम डिटेल्स का यूज करके असाना में एक टास्क क्रिएट हो जाए, वो भी ऑटोमेटिकली। तो चूज करेंगे हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन Microsoft Excel.
Microsoft Excel की जो भी डिटेल्स हम ऐड करेंगे वो हम फेच करेंगे सबसे पहले Pabbly Connect के पास और फिर उन्हीं डिटेल्स का यूज करके हम एक्शन एप्लीकेशन मतलब असाना में टास्क कर देंगे क्रिएट। तो ट्रिगर इवेंट पर हम सिलेक्ट करेंगे न्यू रो इन वर्कशीट। इसका मतलब Microsoft Excel की वर्कशीट में जैसी कोई नई रो ऐड हो तो मैं चाहता हूं मेरा वर्कफ्लो ट्रिगर हो जाए और ऑटोमेटिकली उन डिटेल्स का यूज करके असाना में एक टास्क हो जाए क्रिएट। इसलिए मैंने ट्रिगर इवेंट चूज किया है new row in worksheet. Click करूंगा मैं कनेक्ट पे और अब MS Excel के अकाउंट को हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। जाना हमको एड न्यू कनेक्शन पे, फिर क्लिक करना है कनेक्ट विद Microsoft Excel. अब मेरा अकाउंट ऑलरेडी लॉग्ड इन है तो स्क्रॉल डाउन करूंगा मैं नीचे और एक्सेस प्रोवाइड कर दूंगा Microsoft Excel को Pabbly Connect से कनेक्ट करने के लिए। और देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। इसका मतलब जो हमारा Microsoft Excel का अकाउंट है वो कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अकाउंट कनेक्ट होते ही सबसे पहले चूज करनी है हमको वर्कबुक। तो देखिए वर्कबुक का नाम क्या है हमारी, Asana task creation. Pabbly Connect पे जैसे ही हमने Microsoft Excel को कनेक्ट किया, जैसे मैं वर्कबुक ओपन करूंगा, जो भी वर्कबुक हमने क्रिएट करके रखी है Microsoft Excel में आज तक, वो सारी वर्कबुक आपको यहाँ पे दिख रही होगी। अब यहाँ से हमको सिलेक्ट करना है कि हमको किस पर्टिकुलर वर्कबुक का डेटा रिकॉर्ड करना है Pabbly Connect के पास। तो देखिए हमारे वर्कबुक का नेम है असाना टास्क क्रिएशन। इस वर्कबुक की रो में जैसे कोई मैं नई टास्क की डिटेल्स एंटर करूं तो मैं चाहता हूं मेरा वर्कफ्लो हो जाए ट्रिगर। तो जाएंगे हम Pabbly Connect पे, यहाँ पे सर्च करेंगे असाना टास्क क्रिएशन और यहाँ से चूज कर लूंगा मैं मेरी वर्कबुक। वर्कबुक चूज करते ही जो भी मैंने यहाँ पे कॉलम्स या टेबल्स बनाई हैं ये सारी डिटेल्स फैच हो जाएंगे Pabbly Connect के पास, like task name, description, due date, ये सारी फील्ड्स Pabbly Connect के पास आ जाएंगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने वर्कबुक चूज कर ली है। वर्कशीट ऑटोमेटिकली हमारे सिस्टम ने कर ली है डिटेक्ट। ये था हमारे वर्कशीट का नेम, डेटा। अब जैसे मैं save and send test request के बटन पर क्लिक करूंगा, जो भी लास्ट अपडेटेड रो होगी इस पर्टिकुलर वर्कशीट की, उसकी डिटेल्स कैप्चर हो जाएगी Pabbly Connect के पास। इसका मतलब जो भी डेटा है इस वर्कशीट का वो Pabbly Connect के पास हो जाएगा कैप्चर। जैसे ही मैं save and send test request के बटन पे करूंगा क्लिक, तो क्लिक करते save and send test request के बटन पे और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। जो भी डेटा था इस Microsoft Excel की वर्कबुक का वो कैप्चर हो चुका है Pabbly Connect के पास। तो ये था हमारा नेम टास्क का गूगल शीट, ये था हमारा डिस्क्रिप्शन और ये थी हमारी ड्यू डेट 20 जून 2023। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ Integration है वो वर्क कर रहा है। हमने Microsoft Excel और Pabbly Connect के बीच में एक ऐसा कनेक्शन बिल्ड कर दिया है कि जैसे Microsoft Excel की रो में हम कोई नई डिटेल्स एंटर करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो डिटेल्स कैप्चर हो जाएगी Pabbly Connect के पास। पर जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है एट आवर्स, इसका मतलब ये है कि जो Microsoft Excel और Pabbly Connect के बीच का कनेक्शन है वो एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है। तो जो हमारे वर्कफ्लो का ट्रिगर है वो हर आठ घंटे पे जाके Microsoft Excel से सारी डिटेल्स करेगा फैच और हमारा वर्कफ्लो हो जाएगा ट्रिगर और उन्हीं डिटेल्स का यूज करके असाना में टास्क हो जाएगा क्रिएट। इसलिए यहाँ पे लिखा है एट आवर्स। अब चलते हैं हमारी नेक्स्ट स्टेप की ओर, जो कि हमारी होने वाली एक्शन स्टेप। तो एक्शन एप्लीकेशन में हमको चूज करना है असाना। इसका मतलब Microsoft Excel से जो भी डिटेल्स हमको मिल रही है उन डिटेल्स का यूज करके हमको असाना में एक टास्क करना है क्रिएट। तो यहाँ से मैंने चूज कर ली मेरी एक्शन एप्लीकेशन और एक्शन इवेंट पर हम सिलेक्ट करेंगे क्रिएट अ टास्क, क्योंकि हम एक टास्क क्रिएट करना चाहते हैं। और अब असाना के अकाउंट को हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। जाना है हमको एड न्यू कनेक्शन पे, क्लिक करना है कनेक्ट विद असाना।
और देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। इसका मतलब जो हमारा आसाना का अकाउंट है वो कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अकाउंट कनेक्ट होते ही सबसे पहले चूज करनी है हमको work space, then project ID, then task name, notes, then due date and assignee. तो ये सारी फील्ड्स हम फिल करेंगे मैपिंग की मदद से, और जो मैंडेटरी फील्ड्स है हम सिर्फ उनको ही करेंगे फिल। तो इससे पहले हम चलते हैं आसाना के अकाउंट पे। आप देख सकते हैं ये मेरा आसाना का अकाउंट, और यहाँ पे मैंने कुछ प्रोजेक्ट्स क्रिएट करके रखे हैं like cross functional project, work request and Pabbly task. मैं चाहता हूँ कि जब भी Microsoft Excel की रो में मैं कोई नई डिटेल्स एंटर करूँ टास्क की, तो Pabbly टास्क वाले प्रोजेक्ट में आके एक टास्क हो जाए क्रिएट, वो भी ऑटोमेटिकली। तो चलेंगे Pabbly Connect पे और work space Pabbly tuts dot com हमारे सिस्टम ने ऑटोमेटिकली कर लिया फेच। देन चूज करेंगे प्रोजेक्ट आईडी Pabbly टास्क। तो देखिए जो भी प्रोजेक्ट मैंने क्रिएट करके रखे थे आसाना में, वही सारे प्रोजेक्ट आपको यहाँ पे शो हो रहे होंगे। हम चूज करेंगे Pabbly टास्क। तो यहाँ से मैंने चूज कर लिया प्रोजेक्ट, देन आता है task name, notes and due date. अब ये सारी फील्ड्स हम फिल करेंगे मैपिंग की मदद से। अब आप सोच रहे होंगे कि मैपिंग का मतलब क्या होता है। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको ट्रिगर एप्लीकेशन मतलब Microsoft Excel से मिला था, इसी रिस्पॉन्स का यूज हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो देखिए टास्क नेम मैं यहाँ पे प्रोवाइड करूंगा, जो मैंने टास्क क्रिएट किया था Microsoft Excel में, उसी टास्क के नाम से मैं आसाना में टास्क करना चाहता हूँ क्रिएट। तो जो गूगल शीट्स था इसी नाम से मैं टास्क करूंगा क्रिएट आसाना में। तो यहाँ पे हम यूज करेंगे मैपिंग का। तो मैं आपको बताता हूँ मैपिंग कैसे की जाती है। जैसे आप इस ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा आ रहा है insert data from previous step. Microsoft Excel जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स हमको मिला था Microsoft Excel से, ये जो पूरा रिस्पॉन्स हमने यहाँ पे कैप्चर किया था Pabbly Connect पे, ये पूरा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो टास्क का नेम मैं देना चाहता हूँ गूगल शीट्स। यहाँ पे मैंने मैप कर दिया ये डेटा। फिर आता है नोट्स, तो वापस क्लिक करेंगे हम इस ब्लैंक फील्ड पे, जाएंगे Microsoft Excel पे और यहाँ से मैप कर देंगे notes, integrate Google sheet with Pabbly. Then आती है ड्यू डेट। तो देखिए ड्यू डेट आपको दो दिख रही होंगी, एक है ड्यू एट, एक है ड्यू ऑन। अगर आप ड्यू एट पे डेट फिल कर रहे हैं तो आपको ड्यू ऑन ब्लैंक छोड़नी पड़ेगी, अगर आप ड्यू ऑन फिल कर रहे हैं तो आपको ड्यू एट ब्लैंक छोड़नी पड़ेगी। तो देखिए ड्यू एट का फॉर्मेट है ये और ड्यू ऑन का फॉर्मेट है ये। तो हम फिल करेंगे ड्यू ऑन वाली डेट। तो जो ड्यू डेट है हम उसको इस फॉर्मेट पे करेंगे फिल। तो वापस यहाँ पे यूज करेंगे मैपिंग का। जो गूगल शीट पे हमने डेट फिक्स करी थी, जो डेट फिल करी थी, वही डेट का यूज हम यहाँ पे कर लेंगे। वापस क्लिक करेंगे यहाँ पे Microsoft Excel और ये थी हमारी ड्यू डेट। और आप फॉर्मेट देख सकते हैं एकदम सेम फॉर्मेट में मैंने डेट करी है फिल। इसके बाद आता है असाइनी। तो आप किसको टास्क असाइन करना चाहते हैं आसाना पे, आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं। तो मान लीजिए मैं चूज करता हूँ डेमो न्यू। असाइनी जो है हमारा वो है डेमो न्यू। जो टास्क हम क्रिएट कर रहे हैं आसाना में वो मैं डेमो न्यू को कर रहा हूँ असाइन। फिर आता है फॉलोअर्स एंड टैग्स, तो ये मैंडेटरी फील्ड्स नहीं है इसलिए हम इसको छोड़ेंगे ब्लैंक। अब जैसे मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा, इन डिटेल्स का यूज करके आसाना में एक टास्क हो जाएगा क्रिएट। पर उससे पहले आपके मन में यहाँ पे एक सवाल आ रहा होगा कि मैपिंग का मतलब क्या होता है और ये मैपिंग का यूज मैंने यहाँ पे क्यों किया है।
तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पे मैंने मैपिंग का यूज़ इसलिए किया है क्योंकि जब भी ये वर्कफ्लो रन करेगा तो जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है ये ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाएगा चेंज। इसका मतलब अगर मैं Microsoft Excel की रो में कोई डिफरेंट डिटेल्स ऐड करूंगा, मतलब डिफरेंट टास्क का नेम, उसका डिस्क्रिप्शन और डिफरेंट ड्यू डेट, तो ऑटोमेटिकली वो जो न्यू डेटा है वो यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट और हमारा वर्कफ्लो हो जाएगा ट्रिगर। इसलिए मैपिंग करना होती है बहुत ज़्यादा ज़रूरी प्रोसेस। अगर मैं यहाँ पे ये डेटा मैनुअली टाइप कर देता तो ये डेटा रहता हमेशा स्टैटिक या परमानेंट, इसलिए मैपिंग करना होती है बहुत ज़्यादा ज़रूरी। आप क्लिक करते हैं save and send test request पे तो आप देखेंगे आसाना में एक टास्क हो जाएगा क्रिएट, वो भी ऑटोमेटिकली। और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है जो कि एक पॉजिटिव एपीआई रिस्पॉन्स है। इसका मतलब इन डिटेल्स का यूज़ करके आसाना में एक टास्क क्रिएट हो चुका होगा। तो चलते हैं आसाना के अकाउंट पे और देखिए गूगल शीट के नाम से यहाँ पे एक टास्क क्रिएट हो चुका है। ड्यू डेट है हमारी ट्वेंटी ऑफ जून, असाइनी है डेमो न्यू, इसको करते हैं हम ओपन और देखिए ये है हमारा description, integrate Google sheet with Pabbly. इसका मतलब जो Automation हमने बनाया है वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। आप जैसे ही Microsoft Excel की वर्कबुक में कोई नई रो ऐड करेंगे, कोई डिफरेंट टास्क डिटेल्स एंटर करेंगे, डिस्क्रिप्शन या ड्यू डेट एंटर करेंगे, तो ऑटोमेटिकली उन डिटेल्स का यूज़ करके आसाना में एक टास्क हो जाएगा क्रिएट। तो सिंपली दो स्टेप पे हमने पूरा Automation सेटअप कर दिया है जो वर्क करेगा हर आठ घंटे में, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया है Microsoft Excel और Pabbly Connect के बीच का कनेक्शन एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है। तो जो हमारे वर्कफ्लो का ट्रिगर है वो हर आठ घंटे में जाके Microsoft Excel से सारी डिटेल्स करेगा फैच और आसाना में एक टास्क कर देगा क्रिएट। और ये जो पूरा Automation है केवल आपको एक बार सेटअप करना है, इसके बाद की सारी प्रोसेस Pabbly Connect ऑटोमेटिकली कर लेगा। जैसे आप Excel की रो में कोई नई डिटेल्स एंटर करेंगे, आसाना में टास्क ऑटोमेटिकली हो जाएगा क्रिएट। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज़ करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के Integration Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.